Haryana Vidhan Sabha के बजट सत्र में विपक्ष की तरफ से दिए गए प्रस्ताव पर Congress विधायक किरण चौधरी से Janta TV ने खास बातचीत की है। किरण ने कहा कि मैंने 19 प्रस्ताव दिए थे, लेकिन एक मंजूर हुआ और चार विचाराधीन हैं। किरण चौधरी ने कहा कि विपक्ष के तमाम मुद्दों पर सरकार जवाब नहीं देना चाहती है।
Haryana Vidhan Sabha के बजट सत्र के दूसरे दिन की कार्यवाही में विधानसभा के अध्यक्ष ज्ञानचंद गुप्ता ने सदन में जानकारी दी कि उनको सत्तर के करीब ध्यानाकर्षण प्रस्ताव मिले थे और इसके अलावा दो काम रोको प्रस्ताव मिले थे, साथ ही दो प्राइवेट मेंबर बिल मिले थे और उनमें से कितने स्वीकार किए गए हैं, कितने जो है वो नामंजूर किए, इसकी जानकारी स्पीकर साहब ने दी है। मेरे साथ बातचीत करने के लिए इस वक्त पूर्व मंत्री और Congress के विधायक किरण चौधरी हैं। किरण चौधरी की तरफ से भी और Congress पार्टी की तरफ से भी कई जो है वो प्रस्ताव दिए गए थे जिन पे चर्चा की मांग की गई थी। किरण चौधरी ने कितने प्रस्ताव दिए थे, इन पर बातचीत करेंगे। मैम, आपने जो है वो किन किन मुद्दों पर कितने प्रस्ताव दिए थे? क्योंकि स्पीकर साहब ने जो जानकारी दी है उसके मुताबिक तो सत्तर में से ज्यादातर जो है वो रिजेक्ट किए जा चुके हैं।
जी देखिए, ये Budget Session है, दस दिन का सेशन चलना है और हमेशा ये कहा जाता है कि हमारे पास जो है कुछ मुद्दे नहीं, मतलब वो नहीं है, मसला नहीं है कि जो डिस्कस जिसके ऊपर कर सके। तो मैंने उन्नीस जो हैं अलग-अलग ध्यान आकर्षण प्रस्ताव जो हैं बहुत अहम मुद्दों के ऊपर जो हैं विधानसभा के अंदर दिए थे, लेकिन बड़े दुर्भाग्य की बात है कि सबको रिजेक्ट करके रिजेक्ट है, ये रिजेक्ट है। एक को तो जो एजुकेशन के ऊपर जो मैंने डाला था उस पर इतना रिसर्च करके डाला हुआ है, उसको इसलिए रिजेक्ट कर दिया कि वो जो है एक पूरे पेज के अंदर आया हुआ है। अब ये <laughs> कहा
स्पीकर साहब सदन में कह भी रहे थे कि आप तो डिप्टी स्पीकर रहे हैं दिल्ली विधानसभा में और आपने इतना बड़ा रेजोल्यूशन दे दिया, मतलब क्या मसला था ये?
ये जो हमारे बच्चों के साथ जो एजुकेशन का जो खिलवाड़ हो रहा है, किस तरह की नस्ल हम आगे लेकर आ रहे हैं, उसके ऊपर बड़ा जो है तहकीकात करके उसमें आंकड़ों के साथ और सारी जो पॉलिसीज इनकी फॉल्टी हैं वो सारा लिख, लिखने में तो आप जानते ही हो, तो वो जगह तो लेती है। तो इस चीज के ऊपर रिजेक्ट करना ये तो बहुत ही फ्रिवलेस ग्राउंड है। तो मतलब कहने का ये है कि ये जो असली मुद्दे हैं जिनके ऊपर जो इन्हें मालूम है कि जो गलत काम ये खुद कर रहे हैं, वहां ये उस, उन मुद्दों को चर्चा में आने नहीं देते हैं। अब जैसे आप ये बताइए, ये मैंने ये कहा था कि fulfilment of legitimate demands of जो फार्मर्स हैं, जो जिन्होंने कहते आंदोलन करा था, उनके बच्चों को नौकरी देने की बात कही गई थी, आज तक जो है उनको नहीं दी गई, जो है उनको कुछ पैसा दे के वो कर दिया है और पैसे भी पता नहीं सबको दिए हैं या नहीं दिए हैं, तो वो, वो पूछ उसके ऊपर कॉलिंग अटेंशन था, वो भी वो नाम मंजूर कर दिया। फिर जो है मेंटल ट्रॉमा, मैंने कहा कि जो पचहत्तर परसेंट जो बच्चे हैं बेरोजगार बच्चे हैं, उनको मेंटल ट्रॉमा हो रहा है, इतने सालों से जो है वो दल बदर की ठोकरें खा रहे हैं। आपने खुद जो है इस पे ये आपका चुनावी वायदा था, उसके ऊपर आप क्या करने जा रहे हैं, क्या किस तरह से आप जवाब दे रहे हैं कोर्ट के अंदर, उसको जो है नामंजूर कर दिया। तो ये स्पष्ट इनकी जो है नियत दर्शाती है ना कि ये सारा कुछ जो है जुमले हैं, ऊपर ऊपर के दिखावे हैं। फिर इन्होंने जो है ये एजुकेशन के ऊपर जो है मैंने लिखा था कि कितना मास इरोजन हो रहा है ये एजुकेशन पॉलिसी वगैरह पे, वो इन्होंने रिजेक्ट कर दिया। अब ओल्ड एज पेंशन का जो है वो उसका जो है विचाराधीन रखा है, अब देखते हैं क्या लगाते हैं। स्पेशल गिरदावरी क्रॉप्स की जो है इस बारी जो है इतनी ज़बरदस्त ओलावृष्टि हुई है और वो उसमें सारी हमारी तीनों फसलें जो हैं मूंग, गेहूं और ये सरसों पूरी तरह से लोहारू और भिवानी और इसमें ये बाढड़ा और महेंद्रगढ़ के कुछ इलाकों के अंदर नष्ट हो गई, तो उसके ऊपर लगाया हुआ है, वो भी विचाराधीन कहा है। फिर आंगनबाड़ी वर्कर्स का जो है उसको जो है उन्होंने मेरे ख्याल में रिजेक्ट कर दिया, अभी पता नहीं है। अनऑथराइज माइनिंग का जो है वो ये लगाएंगे। और जो है ये डेवलपमेंट चार्जेस जो इन्होंने लगाए थे अर्बन इसमें एरियाज हरियाणा के अंदर इतने ज़बरदस्त लगा दिए थे, उसके ऊपर जो है कॉलिंग अटेंशन मोशन करा था कि इतना सारा जो है अगर पैसा ये ये जो लग जाएगा, हाइक कर दी थी ना इन्होंने डेवलपमेंट चार्जेस पे, और अब वापस ले लिए। तो ये वापस तो इसलिए लिए अब इन्होंने क्योंकि इन्हें मालूम है कि लोकल बॉडी इलेक्शंस जो हैं वो आ गए हैं, तो वो लोकल बॉडी इलेक्शंस जो हैं वो अप्रैल के महीने के आखिरी तक जो हैं पूरे हो जाएंगे, तो वो उसके बाद ये हाइक करेंगे। तो अभी जो है उसको जो है ऑर्डर को वापस ले लिया, तो वो भी जो है इन्होंने रिजेक्ट कर दिया। फिर इसी तरह से रजिस्ट्री स्कैम, आप जानते हैं कि कोरोना टाइम में ये रजिस्ट्री स्कैम इतना ज़बरदस्त हुआ था, उसके बाद जो है उसकी सारी परतें खुल रही हैं। खाली पटवारियों के ऊपर जो है वो उन्होंने ये जो है केसेस कर दिए हैं, बाकी जो अफसर उसमें इन्वॉल्व हैं कौन है किस तरह से हैं उनके और कहाँ तक ये तार जुड़े हुए हैं, खाली पटवारियों के भरोसे तो ये हो नहीं सकता, ये तो बहुत गहरे क्या कहते हैं जड़ें हैं इसकी। उसके ऊपर जो है कॉलिंग अटेंशन मैंने लाई थी, वो भी पूरी तरह से रिजेक्ट कर दिया। फिर इन्होंने मैं इक्कीस पच्चीस साल से लेकर इक्कीस साल के बच्चों का जो है वो एज लिमिट घटा दी है। आज हरियाणा नशे के अंदर डूबा हुआ है
जी, ये बात पिछले दिनों सरकार ने खुद भी कहा कि 10 जिले जो है वो हमारे बहुत ज्यादा चपेट में, हम नशे के कारोबार को रोकने के लिए काम करेंगे। जी।
और इक्कीस उम्र जो है वो आप घटा रहे हैं, खुद कह रहे हैं कि नशे के अंदर चपेट में दस जिले, और फिर जो है आप जो है नशा करने की उनको प्रोत्साहन कर रहे हैं। सो ये इसके ऊपर जो मैंने कॉलिंग अटेंशन मोशन लगाया था, अहम मुद्दा है, उसको रिजेक्ट कर दिया। फिर जो है यूक्रेन के अंदर जो हमारे हरियाणा के बच्चे फंसे हुए हैं, किस तरह से जो है सोशल मीडिया के ऊपर हम देख रहे हैं हालात क्या हो रहे हैं, कोई इन्होंने हेल्प डेस्क वगैरह जो हैं किसी तरह से इन्होंने कोई कायम नहीं करे, बच्चे अपने आप ही दर बदर की ठोकरें खा के आ रहे हैं। तो वो कह, कहा है कि ये विचाराधीन है, अब देखते हैं। तो इसी तरह से पानी की जो है शॉर्टेज है बहुत ज़बरदस्त, जो जहाँ जहाँ किल्लत अभी से ही शुरू हो गई है गर्मियों में, तो आप जानते ही हैं, उसको भी रिजेक्ट कर दिया। डोमिसाइल जो है अब इन्होंने डोमिसाइल हरियाणा का जो है, जो पंद्रह साल का था वो घटा के पाँच साल कर दिया। फिर ये किस तरह से आप अपने बच्चों को आगे कैसे बढ़ाएंगे? हमारे यूथ तो पहले ही जो है बेरोजगारी के अंदर नंबर वन है हरियाणा, और आज जो है आप ये भी सारा ऐसा काम कर रहे हो कि बाहर के लोग यहाँ पर आके आपके ऊपर बैठेंगे, वो भी रिजेक्ट कर दिया। फिर प्रॉपर्टी जो आप बेचने जाओगे जाएंगे उसके ऊपर प्रॉपर्टी आईडी क्या इन्होंने प्रावधान कर दिया है। अब प्रॉपर्टी आईडी मतलब जो जिनके गांव में भी प्लॉट हैं, वहां पे भी हैं, ये आईडी का मसला क्या है? ये तो पूरी की पूरी तरह से जो है लोगों को प्रताड़ित करने की बात है, हरासमेंट है। इसके ऊपर लगाया था मैंने, वो भी रिजेक्ट कर दिया। फिर old age pension, old age नहीं, ओल्ड पेंशन की बहाली के लिए, जैसे राजस्थान के अंदर हुई है कर्मचारी, हाँ, कर्मचारियों की पेंशन की बहाली के लिए भी मैंने ये लगाया हुआ है।
कर्मचारियों की पेंशन बहाली की जो राजस्थान सरकार ने की है,
उसको भी पता नहीं अब ये आने देंगे या नहीं आने देंगे, मेरे ख्याल में तो ये लगने नहीं देंगे, क्योंकि ये जो है तीस पैंतीस साल जो कर्मचारी काम करता है, बुढ़ापे के अंदर जाकर उसके पास कुछ ना रहे, पचास परसेंट भी अगर उसको जो है उसकी पेंशन नहीं मिलती तो फिर उसका हो क्या गया? बुढ़ापे में तो वैसे ही कुछ नहीं रहता। आ, बुढ़ापे में तो सहारा सबसे ज्यादा चाहिए होता है। लेकिन बड़े दुर्भाग्य की बात है कि उसके ऊपर भी सरकार जो है संज्ञान लेने की बात नहीं कर रही है। फिर एक सड़कों की ऐसी दयनीय हालत है, उनके उसके ऊपर लगाया है, सड़कों पे, ब्रिजेस पे जो हैं उस पे लगाया था। प्राइवेट स्कूल्स जो हैं वो निजी, वो जो निजी स्कूल हैं वो छात्रों को जो है, गरीब छात्रों को जो है नहीं ले रहे हैं, उसके ऊपर सरकार कोई कार्रवाई नहीं कर रही है। तो ये सारी चीजें जो हैं लगाई थी। अब खाली चार इन्होंने कहे हैं जो मेरे विचाराधीन है। एक तो ओल्ड एज पेंशन की बात कह रहे हैं जो विचाराधीन है, जो कॉम्पनसेशन क्रॉप्स का है वो, और माइनिंग का, और एक ये यूक्रेन का, और एक विचाराधीन जो इन्होंने बात रबी रखी है, मैं रेजोल्यूशन लेकर आई हूँ एमएसपी के ऊपर कि हम विधानसभा, Haryana Vidhan Sabha सर्वसम्मति से केंद्र को सिफारिश पास करके भेजे कि भाई एमएसपी का कानून तुरंत जो है वो लागू करा जाए, क्योंकि जब तेरह महीने किसानों को प्रताड़ित बेचारे हुए, बुरे हाल उनके हुए, और उनको जब उठाया गया और आंदोलन खत्म करा गया, उस समय ये वायदा करा था कि जो है हम ये इसके ऊपर कार्रवाई करेंगे। लेकिन अभी पार्लियामेंट का सेशन खत्म हो गया, पार्लियामेंट के सेशन के अंदर कोई इस पे कार्रवाई नहीं हुई, आज तक कोई कमेटी नहीं गठित करी गई, एमएसपी की कोई बात ही नहीं जो है चर्चा तक नहीं होती। तो ये इसके ऊपर जो है मैं रेजोल्यूशन लेकर आई हूँ। और ये कहा स्पीकर साहब से मैंने आज पूछा, तब उन्होंने ये कहा कि ये विचाराधीन है, तो विचाराधीन है और इस पे अगर चर्चा करवाएंगे तो तो बहुत अच्छी बात है, और चर्चा करवा के इसको सर्वसम्मति से केंद्र को भेजेंगे तो और भी अच्छी बात होगी, नहीं तो पूरी तरह से बीजेपी का किसान विरोधी चेहरा सामने आएगा।
आप जो ये बता रहे हैं कि आपके 19 के करीब आपने जो कॉलिंग अटेंशन दिए थे उनमें से करीब चार जो है वो मंजूर होने की अभी तक जानकारी है और कुछ पे विचाराधीन बताया गया है।
चार पे विचाराधीन है, एक मंजूर करा।
आप, आप जी आप आप जी आप क्या मानते हैं कि मंशा नहीं है चर्चा करवाने की, मुद्दों पर बात ना हो, ये ये मंशा है?
पूरी तरह से, क्योंकि ये सारे आपको जो मैंने गिनवाए हैं, कौन सा ऐसा मुद्दा है जो हरियाणा से सरोकार नहीं रखता और जो बहुत अहम मुद्दा है, और ये ही मुद्दे जो हैं हम लोग उठा सकते हैं। अब ये छोटी मोटी चीजों के ऊपर थोड़ा ना उठाए जाते हैं, विधानसभा के अंदर वो वाले मुद्दे उजागर करे जाते हैं जो सरकार को आईना दिखा सकें और सरकार उस पर संज्ञान लेके उसके ऊपर कार्रवाई कर सके। लेकिन ये सरकार ने तो ये बिल्कुल ऐसा काम कर दिया है कि जो मर्जी आती है वो जो चुटल पुटल है वो क्या कहते हैं औपचारिक रूप से जो है वो लगा देते हैं, उसके ऊपर भी जवाब पूरी तरह से नहीं आता। जवाब का जो हम अगर जवाब मांगते हैं, आज जैसे प्रश्न के जवाब में, में जो है मैंने एक सप्लीमेंट्री पूछ ली, वो सप्लीमेंट्री तक जो है उसका जवाब देने के लिए तैयार नहीं थे। तो आप समझ सकते हैं कि सरकार ना तो ये लोग तैयारी करके आते हैं, ना इनकी मंशा है कोई अहम मुद्दों के ऊपर चर्चा करने की, क्योंकि इन्हें मालूम है कि सारा कुछ जो है नश चौपट तो हो ही चुका है, अब किस तरह से लीपा पोती करके आगे चलते बनो, वो वाला कार्रवाई सरकार के अंदर हो रही है।
हमारे साथ पूर्व मंत्री और Congress के विधायक किरण चौधरी थी, जो ये कह रही है कि उन्होंने करीब 19 जो है वो कॉलिंग अटेंशन और अन्य प्रस्ताव जो है वो दिए थे, लेकिन अभी जो है वो कुछ विचाराधीन बताए गए हैं और एक जो है वो मंजूर हुआ है। ऐसे में किरण चौधरी का ये आरोप है कि सरकार की मंशा नहीं है जनहित के मुद्दों पर चर्चा करवाना, और जो आईना विपक्ष दिखाना चाहता है सरकार को, वो विपक्ष जो के आईने को सरकार देखना नहीं चाहती है। वीडियो जर्नलिस्ट विजेंद्र सिंह के साथ पवन सिंह, Janta TV, चंडीगढ़।